नए साल की शुरुआत कुछ मिठास के साथ Hello friends, मैं गीत My mother's recipe में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम traditional style में गाजर का हलवा जो बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिस्ट है एकदम हलवाई style चलिए बनाना चाथ करते हैं यहाँ पर मैंने लिया है धाई किलो गाजर जिसको मैंने वाश करके ग्रेट करके रख लिया है इसके बाद हम कढ़ाई लेंगे कढ़ाई में 2 टेबल स्पून देसी घी आट करेंगे देसी घी को थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर देसी की बिर्कुर मेल्ट हो गया है अब हम धीरे धीरे करके अपने ग्रेट गाजर को यहाँ पर आट कर देंगे यहाँ पर मैंने पूरी ग्रेटेट काजर एड़ कर दी है कढ़ाई में आपको लग रहा होगा यह पूरा फुल हो गया है उपर तक पर जैसे जैसे यह थोड़ा सा पश्टा जाएगा इसकी क्वांटिटी अपने आप कम होती जाएगी अभी देखेगा थोड़ा सबस आपको दीरे से इसको चलाते हुए थोड़ा सस्टर करते हुए इसको नीची से उपर की तरफ लाना है जिससे हमारी गाजर पूरी तरह से पक जाए अभी देखिए फ्रेंट्स यहाँ पर मोस्ली गाजर पक चुकी है ऐसे ही हमें धीरे धीरे से चलाते हुए गाजर को अच्छे से पकाना है यहाँ पर देखिए फ्रेंट्स इस स्टेज पे गाजर पूरी तरह से पक गई है अब यहाँ पर हम यहीं चेक करेंगी कि गाजर में एक्सिस वाटर तो नहीं है अगर थोड़ा सा भी वाटर हमें दिखता है लगता है तो हम गाजर को थोड़ा सा साइडों में स्प्रेड कर देंगे जिससे हमें पता चले कि हमारे गाजर में पानी है या नहीं है यह देखिए फ्रेंट्स मैंने थोड़ा सा गाजर को साइडों में स्प्रेड कर दिया है तो हमें बीच में क्वांटिटी पता चल रही है पानी की कि पानी कितना है अब गाजर में तो हमें इसी एक्सिस पानी को सुखाना है अभी यह देखे, यहाँ पर मैंने पूरी हाई फ्लेम करके पाने को पूरी तरह से सुखा लिया है अब गाजर बिल्कुल ड्राय हो गई है, अब इसमें बिल्कुल भी एक्सिस वाटर नहीं है यहाँ पर मैंने डेर कटोरी खान का यूज किया है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डे मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं पर डेर कटोरी खान में एक्टम परफेक्ट मीठा मिल जाता है अब देखिए हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे खान मिक्स करने के बाद आप देखेंगे हमारी गाजर में थोड़ा सा पानी शो होगा उसको हमें थोड़ी सी देर तक हाई फ्लेम पे थोड़ी देर तक सुखाना होगा इसके बाद मैंने यहाँ पे फुल क्रीम दूद यूज किया है यह दूद मैंने पहले से ही बॉइल करके रख लिया था जिसकी वज़े से उसमें एक मलाई सी आ गई थी यहाँ पर हमने डेर ग्लास दूद यूज किया है दूद को अच्छे से गाजर में मिक्स कर लेंगे और आप देखेंगे हमें तब तक पकाना है जब तक दूद पूरा धर से गाजर में एब्सोर्ब ना हो जाए पर इसको चलाते रहेगा फ्रेंड्स अगर आप नहीं चलाएंगे या चलाना बंद कर देंगे तो यह नीचे से लगना शुरू हो जाएगा आप नीचे से चिपकना शुरू हो जाएगा कढ़ाई में इसलिए कंटीनियू इसको चलाते रहें इस प्रोसेस को थोड़ा सा करने में आपको पास से दस मिनट का टाइम लग सकता है जब हमारा मिल्क पूरी तरह से गाजर में मिक्स हो जाएगा आपको ऐसा टेक्स्चर दिखाई देगा ऐसा टेक्स्चर आने पर आपको लगेगा कि हाँ हमारा मिल्क पूरी तरह से आड़ हो गया है अब यहाँ पर मैंने 250 ग्राम खोई आड़ कर लिया है जिसको मैंने ग्रेट करके रख लिया था अब यहाँ पर थोड़ी सी क्वांटिटी मैं भी आड़ कर रहे हूँ थोड़ी सी स्प्रे को मिक्स करने के बाद आड़ करूंगी यह देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल गाजर में बिल्कुल पानी नहीं है ना आपको मिल्क लगेगा कि मिल्क हमने एक्सिस मिल्क है यह देखिए यह कंप्लीट मिक्स कर लिया है मैंने खोया और यहाँ पे जो हमने थोड़ा सा कोया बचा के रखा था वो वाला खोया भी आड़ कर लेंगे यह देखिए मैंने बचा हुआ खोया भी एड़ कर लिया है इसमें आप इसको मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद 1 फोर्थ टी स्पून कार्डेमम पाउडर लिया है इलाइची का पाउडर इसको भी हम इसमें एड़ कर देंगे और एक पाउल मैंने ड्राइफ रूट्स लिये है इस ड्राइफ रूट्स में मैंने पिस्ता, काजू और भीगे हुए बदाम काट के डाल दिये है और यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बदाम को आप भिगो के भी डाल सकते हैं ऐसे भी डाल सकते हैं आपकी चुई से एक बार जरूर बना के देखिएगा फ्रेंड्स डेफिनेटली आपको पसंद आएगा हलवाईों के एकदम स्टाइल से है ये गाजर का हलवा एकदम ट्रेडिशनल स्टाइल से एकदम ओथेंटिक स्टाइल से थैंक यू फॉर वाचिंग राधी राधी